हम देख रहे हैं कि इसराइल और फ़लस्तीन के दरमियान एक बार फिर से झगड़ा शुरू हो गया है। दरअसल ये झगड़ा एक पहाड़ी की वजह से और इस पहाड़ी पर कायम मकानों की वजह से शुरू हुआ है। पाकिस्तान में फ़लस्तीन के सफ़ीर हमारे दोस्त अहमद अमीन साहब से मुलाकात हुई तो इस हवाले से उन्होंने कई दिलचस्प और हैरान कुन और तारीख़ी इंफॉर्मेशन भी हमारे साथ शेयर की। दरअसल ये पहाड़ी एक तंजीम जो वहाँ के यहूदियों की मलकियत है, उन्होंने इस पहाड़ी को फ़लस्तीनियों से ख़रीदने का दावा किया है। ये एक इलाका है शेख जराह, jerusalem के मशरकी इलाके का ये नाम है। ये नाम सलाहुद्दीन अयूबी, जिन्होंने jerusalem फ़तह किया था, के ज़ाती डॉक्टर के नाम पर रखा गया है। ये इलाका इसराइल के तौसी पसंदाना मंसूबे का ताज़ा तरीन नुक्ता इश्तिआल बन गया है। सेहूनी आबादकारी एक जारी अमल है जिसके ज़रिए फ़लस्तीनियों को हटाकर इनकी जगह यहूदियों को यहाँ आबाद करने की कोशिश की जा रही है। चंद रोज़ कबल शेख जराह का ये इलाका बहुत पुरसकून था। ये इलाका जबल मुशारफ नाम की पहाड़ी पर कायम किया गया है। इस पहाड़ी से baitual muqaddas का नज़ारा बखूबी किया जा सकता है और अस्करी एतबार से भी ये काफ़ी अहम समझा जाता है। इसकी मौजूदा आबादी का ज़्यादातर हिस्सा 1948 1948 में jerusalem के तिलबिया इलाके से बेदखल किए गए फ़लस्तीनी पनाह गज़ीनों पर मुश्तमिल है। यहूदी आबादकार दर हकीकत इस तल्ख तारीख़ी अमल को जारी रखते हुए इसराइली पुलिस की मदद से फ़लस्तीनियों को ताकत और दहशत के ज़रिए यहाँ से फिर बेदखल करने पर तुले हुए हैं। international media, बैनुल अक़वामी मीडिया की सुर्खियों में छाए शेख जराह के इस इलाके में कायम फ़लस्तीनियों के घरों को, मकानों को इसराइल ने तबाह करने का फ़ैसला किया है और इस तंज़ीम को जो यहूदियों की मलकियत है, इन्हें ये इलाका दिलवाने का भी इन्होंने फ़ैसला किया है ताकि ये मकान और इस इलाके की ओनरशिप, मलकियत सफ़रदीम नाम की यहूदी तंज़ीम को मुंतकिल की जा सके।
यही वजह है कि फ़लस्तीनी शहरी घरों से निकल आए हैं।
और यही वजह है कि इसराइल इन पर हमले कर रहा है। इन फ़लस्तीनियों को मुंतशिर करने के लिए, भगाने के लिए इसराइली पुलिस ताकत का इस्तेमाल कर रही है। शेख जराह के लोगों का कहना है कि वो अपने आबाओ अजदाद की ज़मीन और अमलाक सहूनियों को नहीं देंगे। इस कॉलोनी के साथ इनकी मीरास वाबस्ता है। दूसरी तरफ इस तंजीम का यानी कि इसराइल का ये दावा है कि इन्होंने फ़लस्तीनियों से ये जायदाद ख़रीद रखी है। उन्नीस सौ बहत्तर में शेख जराह के इस इलाके पर यहूदी लोगों की इस तंजीम ने दावा किया था कि शेख जराह की ज़मीन इनकी मलकियत है और इस हवाले से इनके पास डॉक्यूमेंट्स, दस्तावेज़ाती सबूत भी मौजूद हैं। और उन्होंने अपने दावे में ये भी कहा था कि ये इस इलाके में मकानात फ़लस्तीनियों की तरफ से तामीर किए गए गैर कानूनी हैं, गलत तौर पर फ़लस्तीनियों ने यहाँ पर तामीरात की हैं। झड़पें उस वक्त शुरू हुई जब मुसलमान शहरी मस्जिद अक्सा के अहाते में नमाज के लिए जमा होना शुरू हुए और वहाँ भारी तादाद में फिर पुलिस भी तैनात कर दी गई। इसराइली पुलिस ने jerusalem के पुराने शहर के अंदर मस्जिद अक्सा की तरफ जाने वाले दरवाज़ों को भी बंद कर दिया था। इस सारी सूरत हाल के दौरान नमाजियों पर बराह रास्त गोलियाँ भी बरसाई गईं। यानी फ़लस्तीनी अमलाक की मलकियत के मामले को हवा देने के लिए पहल इसराइल ने की, जिसकी वजह से ये मामला संगीन सूरत हाल इख्तियार कर गया है और दुनिया के अखबारात की शह सुर्खियों में जगह बना चुका है। और अब baitual muqaddas में झड़पों की शुरुआत करने वाले इसराइल को फ़लस्तीनी तंजीम हमास का जवाब लुद शहर में रॉकेट हमलों से मिला है। फ़लस्तीनियों की अमलाक पर कब्ज़ा करना अभी की बात नहीं। अगर आप 1946 से 1946 से 2010 तक फ़लस्तीन के नक्शे पर नज़र दौड़ाएं तो देखा जा सकता है कि सब्ज़ रंग फ़लस्तीन जबकि सफ़ेद रंग इसराइल को ज़ाहिर कर रहा है। इस नक्शे में साफ तौर पर दिखाई दे रहा है कि किस तरह से फ़लस्तीनी इलाके सुकड़ चुके हैं और इस पर इसराइली कब्ज़ा मज़ीद से मज़ीद आगे बढ़ता जा रहा है और फ़लस्तीन में फ़लस्तीनी शहरियों के ज़ेर कब्ज़ा इलाकों की तादाद आटे में नमक के बराबर हो गई है।